ये हत्या ऐसी की गई थी कि किसी को पता भी नहीं चला कि मरने वाला खुद मरा या फिर उसे मारा गया। उसे हत्या करनी थी मगर कुछ ऐसे कि वो मौत लगे, यानी ना तो मामला पुलिस तक जाए और ना ही मामले की जांच हो, और उसने सचमुच ऐसे ही कत्ल किया। मगर कत्ल करने वाले कातिल से एक छोटी सी गलती हो गई और वही छोटी सी गलती उसे भारी पड़ गई और इसी छोटी सी गलती को पकड़कर पुलिस कत्ल और मौत के बीच के फर्क तक जा पहुंची। आज हम आपको सच्ची घटना की पूरी कहानी बताने जा रहे हैं, वो भी एक ऐसी ही घटना थी। यह सच्ची घटना कानपुर के पतारा गांव की है। कानपुर के पतारा गांव के किसान रामशंकर पांडेय की बेटी का नाम सपना था। उसके सपने बचपन से ही बहुत बड़े थे। सपना जल्दी अमीर बनना चाहती थी। स्कूल से कॉलेज पहुंची तो उसकी राजकपूर से दोस्ती हुई। वह देखते ही देखते उसके प्यार में कैद होती चली गई। सपना ने तो मन बना लिया था कि शादी राज से ही करेगी। दूसरी ओर रामशंकर पांडेय को अंदाजा नहीं था कि उसकी बेटी किसी लड़के से प्यार करती है। समय बीतता गया और सपना 26 साल की हो गई। रामशंकर को उसके शादी की चिंता सताने लगी थी। कई रिश्ते आए, लेकिन सपना सब रिश्तों को मना करती रही। सपना किसी भी हाल में अपने प्रेमी राजकपूर से ही शादी करना चाहती थी। एक दिन रामशंकर के पास ऋषभ का रिश्ता पहुंचा। रामशंकर ने जब रिश्तेदारों से ऋषभ के बारे में पता किया तो रिश्तेदारों से पता चला कि ऋषभ का अच्छा कारोबार है, करोड़ों की जायदाद है। रामशंकर ने अपने बेटी से बिना पूछे इस रिश्ते को हामी भर देता है। जब सपना को पता चलता है कि उसकी शादी उससे 12 साल बड़े लड़के से तय हो गई है, तब सपना इस शादी से इनकार करती है, लेकिन रामशंकर ने उसकी बात नहीं मानी और उन्होंने फैसला सुना दिया कि सपना की शादी तो ऋषभ से ही होगी। 2020 में धूमधाम से सपना और ऋषभ की शादी हो गई। शादी के बाद भी सपना के दिल में तो राजकपूर का बसेरा था। ऋषभ को पति के तौर पर स्वीकार नहीं कर सकी थी। वह ऋषभ जब घर के बाहर होता तो सपना और राजकपूर घंटों बातें करते। ऋषभ के पिता किशोर चंद्र त्रिपाठी और मौसी शांति को बहू का बर्ताव अटपटा लगा। मौका देखकर दोनों ने ऋषभ को ये बातें बताईं। इसी बीच आई जनवरी 2022 की एक सुबह।
सपना और ऋषभ में फिर झगड़ा हुआ और सपना मायके चली गई। ऋषभ ने जैसे तैसे सपना को घर लेके आया। उत्तर प्रदेश पुलिस से रिटायर होने के बाद ऋषभ के पिता किशोर चंद्र घर पर रहते थे। अगस्त में एक दिन किशोर चंद्र और ऋषभ की मौसी शांति घर पर गपशप कर रहे थे। किशोर चंद्र चाय पी रहे थे, तभी शांति मंदिर चली गई। सपना ने उनको कॉल किया, मौसी पापा नहीं रहे, उनकी मौत हो गई। किशोर चंद्र का अंतिम संस्कार हुआ। ऋषभ के पिता किशोर चंद्र के मौत के बाद घर में खामोशी छा गई। सपना भी चुप रहने लगी थी। ऋषभ को लगा कि वह बदल गई है। फिर आया 27 नवंबर। ऋषभ अपने दोस्त मनीष के साथ एक शादी में स्कूटी से निकला। शादी कानपुर में हाईवे के पास चकरपुर गांव के पंचायत भवन में थी। सर्द रात में जब ऋषभ घर लौटने के लिए निकला तो स्कूटी पंक्चर मिली। मनीष स्कूटी घसीट रहा था और ऋषभ स्कूटी को धक्का लगा रहा था। तभी पीछे से एक बाइक पर दो लोग आए। ऋषभ के सिर और कंधे पर धारदार हथियार से हमला किया और भाग गए। खून से लथपथ ऋषभ वहीं गिरकर बेहोश हो गया। मनीष ने सपना को फोन कर पूरी बात बताई। परिवार के लोग आए और ऋषभ को लेकर कानपुर मेडिकल कॉलेज पहुंचे। डॉक्टर उसके घावों से बह रहे खून को रोकने में सफल रहे। बेहतर इलाज के लिए उसे कानपुर के एक नामी प्राइवेट हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। उसकी सेहत सुधरने लगी थी। सारे टेस्ट की रिपोर्ट भी ठीक थी। इस मामले में सपना ने अपने ससुराल के पड़ोसी रामकृष्ण विश्वकर्मा के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई। आरोप लगाया कि रामकृष्ण ने उसके ससुर किशोरचंद्र से तीन लाख रुपए उधार लिए थे। ससुर की मौत के बाद जब रुपए मांगे तो रामकृष्ण के परिवार के लोग जान से मारने की धमकी देते थे। पुलिस रामकृष्ण से कई बार पूछताछ कर चुकी थी, लेकिन कोई सुराग नहीं मिला। इस बीच तीन दिसंबर को पता चला कि ऋषभ की भी मौत हो गई। पुलिस हैरान थी क्योंकि उसकी तबीयत ठीक होने के कारण ही अस्पताल से डॉक्टरों ने उसे छुट्टी दी थी। ऋषभ का पोस्टमार्टम कराया गया। रिपोर्ट देखकर पुलिस और डॉक्टर चौंक गए। उसके फेफड़े और लिवर खराब मिले। शक जताया गया कि उसे जहर भी दिया गया है। पुलिस उलझ गई। इस हत्याकांड का पर्दाफाश पुलिस के लिए चुनौती था। उसने सारी कोशिशों के बाद आखिर में उस जगह के मोबाइल टावरों पर एक्टिव नंबरों का डेटा निकलवाया, जहां ऋषभ पर जानलेवा हमला हुआ था। डेटा फिल्टर करने के बाद पुलिस की सुई तीन नंबरों पर अटक गई।
एक नंबर था सपना का, वह बाकी दोनों मोबाइल नंबरों पर कई बार बात कर चुकी थी। ऋषभ की मौत के बाद सपना ने फेसबुक अकाउंट भी बंद कर दिया था। पुलिस का शक बढ़ने लगा। बाकी दोनों मोबाइल नंबरों पर बात करने वाले लोगों को हिरासत में लिया गया तो पूरे मामले की परतें खुलने लगी। इनमें एक शख्स था सपना का प्रेमी राजकपूर और दूसरा था सुरेंद्र सिंह यादव। सुरेंद्र का सपना के ससुराल के पास मेडिकल स्टोर था। पुलिस ने सपना को कस्टडी में लेकर तीनों से सवाल जवाब किए तो सच्चाई सुनकर पुलिस भी हैरान हो गई। सपना ने बताया कि वह राज कपूर से हर हाल में शादी करना चाहती थी। उसे ऋषभ बिल्कुल पसंद नहीं था। ससुर किशोर चंद्र को रास्ते से हटाने के लिए सपना ने उन्हें दवाओं की हेवी डोज दी थी। इसके असर से ही किशोर चंद्र की मौत हो गई। सपना को ये दवाएं सुरेंद्र से मिली थी। सपना से सुरेंद्र एकतरफा प्यार करता था। सपना को ये बात पता थी, लेकिन वह सुरेंद्र का इस्तेमाल करने के लिए उससे भी झूठा प्यार जताती रही। पुलिस के मुताबिक शादी से लौटते ऋषभ को मारने के लिए सपना ने ही राजकपूर के साथ मिलकर साजिश रची। ऋषभ को मारने के लिए राजकपूर को तीन लाख रुपए दिए गए थे। राजकपूर ने अपने दोस्त सतेंद्र को साथ मिलाया। राज और सतेंद्र ने पहले पंचायत घर के बाहर ऋषभ की स्कूटी पंक्चर की थी। फिर लौटते वक्त उस पर धारदार हथियार से कई वार किए। सभी को उम्मीद थी कि ऋषभ मर जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। ऋषभ के कत्ल का प्लान फेल हो चुका था। इस बार सपना ने ससुर की तरह ही पति को रास्ते से हटाने के लिए सुरेंद्र से मदद मांगी। सुरेंद्र को पता था कि ऋषभ को शुगर है। उसने ऋषभ को जानबूझकर ऐसी दवाओं की हैवी डोज दी जिन्हें खाकर उसकी तबीयत बिगड़ गई। इलाज के नाम पर उसे ग्लूकोज चढ़ा दिया गया। ब्लड शुगर लेवल बढ़ने और कई अंग फेल होने से उसकी मौत हो गई। सपना, राज, सतेंद्र और सुरेंद्र ने पुलिस के सामने अपने गुनाह कबूल लिए हैं। अब सभी जेल में हैं। पुलिस के सामने एक और चुनौती है। किशोर चंद्र की मौत के बाद उनका पोस्टमार्टम नहीं हुआ था। सपना और सुरेंद्र के बयान के अलावा उनकी मौत को हत्या साबित करने का कोई सबूत उसके पास नहीं है। ऋषभ के घर में बची है सिर्फ उसकी बूढ़ी मौसी शांति।